नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि चित्रा नक्षत्र के चार चरणों में सूर्य का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य चित्रा नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में सूर्य चित्रा नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा अलग और विशेष प्रकार के नेत्रों वाला होता है। नेत्र यानी आँखें, इन लोगों की आँखें सामान्य से थोड़ी अलग होती हैं, यानी कि सामान्य लोगों की जैसी आँखें होती हैं इनकी आँखें वैसी नहीं होती, थोड़ी अलग होती हैं। ये लोग चालाक प्रवृत्ति के होते हैं और अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को धोखा भी देते हैं, यानी कि दूसरों को ठगने का काम करते हैं। ये लोग निर्दयी प्रवृत्ति के होते हैं, इनके अंदर दया नहीं होती। ये लोग हृदयहीन यानी कि कठोर स्वभाव वाले होते, कठोर दिल के होते हैं। ये लोग दूसरों से ईर्ष्या करने वाले होते हैं, यानी कि दूसरों से जलने वाले होते हैं और कुटिल स्वभाव के होते हैं। ये लोग समाज में भय पैदा करने वाले होते हैं, यानी कि समाज में सभी लोग इनसे डरें, ये लोग ऐसा सोचते हैं और सभी को डरा के रखने की कोशिश करते हैं। ये लोग क्रोधी और चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं। ये लोग जल्दबाज प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि कोई भी काम है तो इनको लगता है कि अभी तुरंत हो जाए, अभी तुरंत ही कर डालें, ऐसा सोचते हैं। ये जल्दबाज प्रवृत्ति के होते हैं और कभी-कभी जल्दबाजी में अपना नुकसान भी करते हैं। ये लोग मैकेनिक आदि बन सकते हैं अथवा इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित कोई ना कोई काम करने वाले होते हैं। ये लोग अपने जीवन साथी के नियंत्रण में रहने वाले होते हैं, यानी कि अपने जीवन साथी के अनुसार काम करने वाले होते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में सूर्य चित्रा नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति गीत, संगीत अथवा किसी कला में रुचि रखने वाला होगा, अथवा ऐसे लोग गीत, संगीत अथवा किसी कला के जानकार भी होते हैं। ये लोग छायाकार यानी कि फोटोग्राफर या फिर चित्रकार यानी कि पेंटर आदि हो सकते हैं। ये लोग कोई ना कोई कला को जानने वाले होते हैं।
ये लोग बहुत सारे कलर से संबंधित काम करने वाले होते हैं, यानी कि बहुत सारे रंगों से संबंधित काम करने वाले होते हैं। ये लोग रसायन से संबंधित, यानी कि तरल पदार्थ से संबंधित अथवा नशीली दवाओं से संबंधित अथवा ड्रग वाली दवाइयों का व्यापार करने वाले होते हैं। ये लोग सम्मान की चाह रखने वाले होते हैं, यानी कि समाज में इनको खूब ज़्यादा सम्मान मिले, इनको सभी लोग पूछें, ये ऐसा सोचते हैं। ये लोग विचित्र प्रकार के वाहन की चाह रखने वाले होते हैं, यानी कि विचित्र तरह के गाड़ी आदि की चाह रखते हैं। ये लोग व्यापार करने में विशेष रुचि रखते हैं और उग्र स्वभाव के होते हैं, क्रोधी चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं और जल्दबाज प्रवृत्ति के भी होते हैं और कभी-कभी जल्दबाजी में गलत डिसीजन लेकर के अपना ही नुकसान कर लेते हैं। लेकिन ये लोग व्यवहार कुशल होते हैं और समाज में सभी से अच्छा व्यवहार बना करके रखने की कोशिश करते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में सूर्य चित्रा नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति गीत, संगीत अथवा कला आदि में रुचि रखने वाला होगा अथवा गीत, संगीत, कला आदि का जानकार होगा। ऐसे लोग आलसी स्वभाव के होते हैं, काम को टालने वाले होते हैं। कोई भी काम है तो इनको लगता है कि अब आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों, इस तरह से ये अपने काम को टालते रहते हैं। ये लोग विलासी प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि अति सुख की चाह रखने वाले होते हैं। ये लोग या तो अति कामुक प्रवृत्ति के होते हैं, अति कामुक का मतलब है कि बहुत ज़्यादा कामुक होते हैं, अथवा बिल्कुल कामुक नहीं होते, यानी कि कामुकता से बिल्कुल रहित होते हैं। इन दोनों में से कोई एक चीज़ ये होते हैं, या तो अति कामुक होते हैं या तो फिर बिल्कुल कामुक नहीं होते। ये लोग कामुकता और निष्कामता के बीच में रहने वाले होते हैं। कभी-कभी बहुत कामुक और कभी-कभी एकदम निष्काम, इस तरह से इनकी प्रवृत्ति होती है। ये लोग स्त्रियोचित स्वभाव वाले होते हैं, यानी कि स्त्रियों के जैसे स्वभाव वाले, स्त्रैण गुण वाले होते हैं।
ये लोग जल्दबाज प्रवृत्ति के होते हैं और कभी-कभी जल्दबाजी में अपना ही नुकसान करते हैं। ये लोग अपने धन का, अपने ऐश्वर्य का बहुत दिखावा करते हैं, यानी कि कोई भी चीज़ यदि इनके पास में कुछ अच्छी चीज़ है तो ये उसका दिखावा करते हैं, लोगों को दिखाते हैं। कोई इनके पास में गाड़ी, बंगला या फिर कोई भी चीज़ है या फिर शरीर कोई बहुत अच्छा है तो उसका भी ये प्रदर्शन बहुत करते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में सूर्य चित्रा नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सैनिक स्वभाव का होगा। ऐसा व्यक्ति सैनिकों की तरह जीवन जीने वाला, योद्धा, निडर और साहसी पराक्रमी स्वभाव का होगा। ऐसे लोग अनुशासन प्रिय होते हैं अथवा अनुशासन में रहने वाले होते हैं। इन लोगों को अनुशासन में रहना अच्छा लगता है, यानी कि सिस्टमेटिक तरीके से रहना इनको अच्छा लगता है। और ये लोग अपने सारे काम समय पर करने वाले होते हैं। ये लोग अति महत्वाकांक्षी होते हैं, लेकिन इनकी सारी महत्वाकांक्षाएं पूरी भी हो जाती हैं। यानी कि महत्वाकांक्षा का मतलब है कि आशावादी। ये लोग आशावादी होते हैं, अपने जीवन से बहुत सारी आशाएं रखते हैं कि हम ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, और ये जितना सोचते हैं वो सब पूरा भी कर लेते हैं, इनकी सारी आशाएं पूरी हो जाती हैं। ये लोग ईर्ष्यालु प्रवृत्ति के होते हैं, कुटिल स्वभाव के होते हैं, दूसरों से जलन करने वाले होते हैं, दूसरों से जलते हैं। ये लोग निर्दयी प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि दूसरों पर दया बहुत कम करते हैं। ये लोग कठोर हृदय वाले होते हैं, कठोर दिल वाले होते हैं और उग्र स्वभाव के, क्रोधी, चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं। और ये लोग जल्दबाज प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि कोई भी डिसीजन लेना हो या फिर कोई काम करना हो तो बड़ी जल्दी में रहते हैं। ये कोई भी काम सोचते हैं कि अभी तुरंत हो जाए, तुरंत पूरा हो जाए। कभी-कभी जल्दबाजी में गलत डिसीजन लेकर के अपना नुकसान भी करते हैं।